वेलकम टू सुपरकार इंडिया स्वागत आप सभी का कार और बाइक की बिल्कुल इन नई दुनिया में दुनिया में इलेक्टिक कारों का क्रेज इतना बल चुकाय की हर कोई कमनी फीचे स्टिक्स और कमाल की कारे बनाने में लगी हुई है यही वो जहें कि सेग्मेट में कई वहां दुनिया अपनी एक से बल कर एक इलेक्टिक कारों को गलोबली पेश कर रही है पेट्रोल डिजल की बलती कीमोतों की बीच लोगों का जुकाव इलेक्टिक वहानों की ओर हुआ है लोग इलेक्टिक बाइक और इलेक्टिक कार खरीदने के बारे में सोचने लगे हैं गाइस अभी तक तो इलेक्टिक कारों के लिए पूरे चारजिंग इस्टेशन भी नहीं बने हैं लेकिन कमनी ACAC कारे लोज करने की तैयारी में है जो न कभी देखी होगी और ना ही आपने इसके बारे में कोई बात सुनी होगी दोस्तों कुछ सालों से चीन जापन ऐसे ऐसी इलेक्टिक कारे बनागर दुनिया को चोका दिया था लेकिन अब चीन और जापन को चोकाने के लिए एक इंडियन कमनी लश्ट ने एक ऐसी मोबिलिटी कार बनाई है जो सिर्फ इलेक्टिक से चलती है इस कार का फीचर भी काफी कमाल का है तो चलिए दोस्तों लश्ट में क्या नए फीचर्स देगे हैं आईए देख लेते हैं लश्ट इलेक्टिक कार में 48 वोल्ट्स एंड 100 A.M.P.S के लिथियम एंड बेटरी पेग दिया गया है कमपणी ने अपनी लिथियम एंड बेटरी को हाई एंड इंटिग्रेटेड बेटरी मेनेजमेंट सिस्टम बीमेस के साथ डिजाइन किया गया है लश्ट L1 पहला स्मार्ट अर्बन मोबिलिटी वहिकल है जो के लश्ट मोटर दुआरा डिजाइन किया गया है इस कार में आगे टुए हेड्लेंस दिए गए हैं जो काफी कमाल के लग रहे हैं जो इस मोबिलिटी को और भी अट्रेक्टिव बनाते हैं दोस्तो खास बत यह है कि इस कार में जो headlamp दिये गए है वो digital screen की तरह है जहां आपको उपर side indicator और parking वो digital display में दिखाई देते हैं जो काफी कमाल का है कार के front में telescope suspension भी दिया गया है दोस्तो इस कार को आप mobile app की मज़र से इस कार के door को open और close भी कर सकते हो जैसे आप open door बटन दबाएगे तो इसके doors उपर की तरह खुलेगे like twitch Lamborghini की तरह गाईस इस कार को आप सिर्फ एक गंटे में चार्जी करने के साथ 120 किलोमेटर तक 99 बराई ले सकते हो दोस्तो लश कार को commute और काफी ताकत के साथ composite किया गया है sitting capacity के बात करें तो इस कार में सिर्फ वो दो ही लोग सफर कर सकते हैं और इसके seat काफी comfortable दी गई है गैसे कार सिर्फ city के लिए design की गई है लश कार को एक गंटे के चार्जिंग से 120 किलोमेटर तक 99 बराई ले सकते हो lush electric mobility के rear side में थोलब boot space भी दिया गया है जहां आप अपने officially work के लिए file भी रख सकते हो इस कार को आप छोटी सी जगा में आसाने से पार्क कर सकते हो दूसरे एक electric car है इसलिए ना तो यह आवाज करती है और नहीं pollution power और specification की बात करें तो इस कार में 48 volts and 100 mps की lithium-ion battery pack दिया गया है lush electric car आपके हाथों के finger से start होती है यानि यह biometric start mobility vehicle है दोस्ते इस कार में 7 inch का touch screen dashboard भी दिया गया है और खास features की बात करें तो इस mobility में digital speedometer भी दिया गया है इसके साथ इस mobility में GPS navigation system होने की वज़े से आप अपनी trip की जानकारी शेयर कर सकते है इस करो reminder setup कर सकते है और reminder सी push button के साथ नियर charging station की जानकारी भी ले सकते है तो दोस्ते यह थिलश की तरफ साने वाली upcoming electric mobility vehicle वीडियो पसने तो like कर दीजिए और भी तक आपने अमरी चैनल सुपरकार इंडिया को सबस्राइब नहीं के तो प्लीज सबस्राइब कर लीजिए टेक केर बाई